हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel mother daughter cooking show में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल रेसिपी। ये है हमारी Puran Poli जो हमने दो तरह से तैयार की है। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ हमने चने की दाल ली है जिसे दो से तीन घंटे के लिए हमने भिगो कर रखा था। उसके बाद इसे कुकर में डालकर हम दो सीटी लगा लेंगे। इसे हमें ज़्यादा नहीं पकाना है जिससे कि ये मैश हो जाए बिल्कुल। हमें बस ये थोड़ी सी कच्चापन इसका ख़त्म हो जाए इतना ही रखना है। ये हमने कुछ मसाले ले लिए हैं जिसकी डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी और वीडियो में भी मिल जाएगी। तो जैसे ही हमारी दाल पक जाएगी उसके बाद हम दाल को अलग हटा लेंगे। उसके बाद में हमने एक कढ़ाई रख दी है। अब एक बड़ा चम्मच हम ऑयल इसमें ऐड कर देंगे। सबसे पहले हम नमकीन वाली Puran Poli की तैयारी कर रहे हैं। तो जैसे ही ऑयल गर्म होगा उसके बाद में हम इसमें राई ऐड कर देंगे, थोड़ी सी हम इसमें हींग ऐड कर देंगे। उसके बाद में हमने दरदरी की हुई सौंफ इसमें ऐड कर दी है, थोड़ा हमने कुटा हुआ धनिया इसमें ऐड कर दिया है और जीरा ऐड कर दिया है। उसके बाद हमने थोड़ी क्रश की हुई अदरक और हरी मिर्च इसमें ऐड कर दी है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से पका लेंगे। इसके पकने के बाद हम इसमें हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे, क्योंकि सिर्फ इसमें हमने अदरक ऐड की है जो कि जल्दी पक जाती है। अब हमने घर का बना हुआ गरम मसाला इसमें आधा चम्मच के करीब ऐड कर दिया है और थोड़ा सा हमने इसमें अमचूर पाउडर ऐड कर दिया है। अब ये सारे मसाले हम अच्छे से पका लेंगे। उसके बाद में हमने दाल बॉईल की थी वो इसमें ऐड कर देंगे। इसका पानी हमने अलग कर दिया है। अब बाकी की जो दाल है हम इसमें अच्छे से डालकर और पका लेंगे। और ये जैसे ही पकेगी उसके बाद में हमने इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है स्वाद के अनुसार और हमने जायफल पाउडर ऐड कर दिया है। जायफल पाउडर से इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अब इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे और अब हमने एक से दो चम्मच पनीर लिया था वो इसमें ऐड कर देंगे। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं क्योंकि इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आएगा और बहुत ही सॉफ्ट हमारी Puran Poli तैयार होगी। अब हम मीठे की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ हमने दो छोटे चम्मच के करीब तेल लिया है और थोड़ा गुड़ ले लिया हमने, जायफल पाउडर और पनीर। तो यहाँ सबसे पहले हमने सौंफ ऐड कर दिए ऑयल गर्म होने के बाद में। उसके बाद में हमने इसमें जायफल पाउडर ऐड कर दिया है, थोड़ा सा हमने गुड़ ऐड कर दिया है। अब दो से तीन चम्मच के करीब पानी इसमें डालकर हम गुड़ को अच्छे से मेल्ट कर लेंगे और जैसे ही इसमें अच्छे से मेल्ट हो जाएगा उसके बाद में हम इसमें पनीर ऐड कर देंगे। पनीर यहाँ भी ऑप्शनल है, आप चाहें तो पनीर स्किप कर सकते हैं। ये देखिए ये कितने अच्छे से हमारा पनीर भी मेल्ट हो चुका है। अब उसमें से जो दाल हमने थोड़ी बचा रखी थी वो हमने मीठे के लिए इस तरह से तैयार कर ली है। अब जब इसका पानी पूरी तरह से जल जाएगा तब हम इसको अलग कर लेंगे। ये दोनों ही हमारे मसाले रेडी हो चुके हैं, एक हमारी नमकीन वाली और एक हमारे मीठे वाले। अब हमने यहाँ आटा लगा लिया है, जैसे नॉर्मल हम रोटी या पराठे का आटा लगाते हैं। अब इसको हम अच्छे से बेल लेंगे। उसके बाद में हमने नमकीन वाली स्टफिंग इसमें भर दी है। उसको आटा लगा के सूखा हम हल्के हाथों से इस तरह से बेल लेंगे और तेल लगाकर अच्छे से सेक लेंगे। आप चाहें तो इसे घी से भी सेक सकते हैं, आप चाहें तो इसे तेल से भी सेक सकते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी खस्ता और करारी हमारी Puran Poli रेडी हो चुकी है। अब हम चलते हैं मीठे की बनाने के लिए। तो मीठा आप इसको घी से बनाइए तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो यहाँ हमने थोड़ा देसी घी अंदर भी लगा दिया है और अब हम मीठे वाले की स्टफिंग भर लेंगे और इसे भी इस तरह से पैक कर लेंगे और थोड़ा सूखा आटा लगा के इसे भी इस तरह से बेल लेंगे। इसी तरह से हम सभी को रेडी कर लेंगे। इसमें भी हमने ऊपर से देसी घी लगा लिया है और इसे अच्छे से सेक लिया है।
इसे आप हल्के हाथ से और हल्की आंच पर सेकिए, जिससे कि ये बहुत ही अच्छे खस्ता भी बनेंगे और अंदर तक अच्छे से पक जाएगी। तो ये मीठी वाली भी हमारी रेडी है। अब इन सब की हम सर्विंग कर लेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो हमारी पसंद आई है तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। तब तक इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, प्रेस कीजिए bell icon. Thank you for watching.